मिंत्रा से। एक्चुअली में ये मिंत्रा फाइंड है, तो ये कलर भी मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। और इस वन थर्ड स्लीव है, स्लीव मैंने सबकी वन थर्ड ही ली है क्योंकि हल्का कलर जैसे गर्मियों में अच्छा लगता है ना, तो वैसे ही है, हल्के हल्के रंग का फ्लोरल प्रिंट है जो कि तो गर्मियाँ बहुत ज़्यादा पड़ रही हैं और गर्मियों के लिए हम लेते हैं हर साल नए कपड़े, मीन्स जो भी हमारे summers के कपड़े होते हैं। तो मैं भी कुछ लेके आई हूँ अपने लिए कुछ नया कलेक्शन, तो वो आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ कि मैंने summers के लिए इस साल क्या-क्या लिया। बेसिकली मैंने Tops लिए हैं जो जीन्स के साथ मैं वियर करती हूँ, क्योंकि मुझे summer में ना कहीं बाहर जाना है तो मुझे जीन्स टॉप सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल लगता है। एक तो फटाफट से पहन लिए, और सूट मैं उसी जगह पे पहनती हूँ जो कि सूट पहन के जाने वाली जगह है, जैसे इन लॉज के घर। <coughs> अदरवाइज़ जो ऐसे नॉर्मल सी जगह होती है या घूमने फिरने जाना है तो मैं वहाँ पे जीन्स टॉप पहन के जाना प्रेफर करती हूँ, क्योंकि वो एक तो गर्मी नहीं लगती टॉप से, बहुत हल्के हल्के टॉप होते हैं, और सूट ना थोड़ा सा फिटिंग वाला होता है जो कि मुझे summers में कंफर्टेबल नहीं लगता। इसके अपोजिट जो Tops होते हैं ना वो ढीले ढीले मैं लेके आती हूँ। Tops भी होते हैं फिटिंग वाले, बट मुझे ढीले ढीले पसंद आते हैं, तो वो मैं लेके आती हूँ और मेरा summer उसमें ही कटता है। तो दिखाती हूँ कि क्या-क्या लेके मैं आई हूँ summer कलेक्शन अपना। सबसे पहले तो फर्स्ट टॉप है जो कि देखिए ये है, ये रॉयल ब्लू कलर का है और ये अभी मैंने लास्ट vlog में पहना था जहाँ पे मैं इंडिया गेट गई थी। वन थर्ड स्लीव है, स्लीव मैंने सबकी वन थर्ड ही ली है क्योंकि मेरे हाथ में धूप से थोड़ा एलर्जी हो जाती है, तो ये आपके हैंड्स को भी प्रोटेक्ट करता है। फैब्रिक की बोले तो ये प्योर रेयॉन फैब्रिक है, मोटा सा फैब्रिक है, ऐसा नहीं है कि एकदम जो झलझल वाला होता है रेयॉन वो वाला नहीं है। और ये मैंने लिया है विशाल मार्ट से। विशाल मार्ट तो सभी को पता होगा, तो वहाँ पे summers का बहुत अच्छा कलेक्शन आया था, तो वहीं पे हम लोग गए थे और वहीं से लिए हैं। और देखिए इसमें एक स्पेशल डिज़ाइन भी है कि ये इस बार का जो कलेक्शन आया है ना उसमें नीचे में फ्रिल दिया हुआ है। तो फ्रिल से क्या होता है ना कि जैसे आपका टमी वगैरह बाहर निकला हुआ है ना तो वो थोड़ा सा हाइड हो जाता है और लुक भी इसका काफ़ी अच्छा आता है। तो थोड़ा सा इस समय मेरा भी टमी निकला हुआ है तो उसी को हाइड करने के लिए मैं फ्रिल वाले ड्रेस ले रही हूँ। और साथ में योगा वगैरह भी चल ही रहा है। देन नेक्स्ट कलेक्शन है मेरा, नेक्स्ट जो टॉप है वो भी इसी टाइप का है। तो देखिए मैं एक बार ना मॉल जाना ही प्रेफर करती हूँ, या जैसे बिग बाज़ार हो गया, सॉरी डी मार्ट हो गया, विशाल मार्ट हो गया, ऐसी जगह से एक साथ मैं चार पांच Tops या जो भी मुझे लेना है वो मैं ले लेती हूँ, कुर्तियाँ वगैरह।
ये नहीं कि यहाँ से भी लिए वहाँ से भी लिए, तो ऐसा नहीं है। तो जहाँ पे हम जाते हैं ना तो वहाँ एक सीज़न में एक टाइप का जो डिज़ाइन का कलेक्शन होता है वो ज़्यादा होता है। तो मेरे तीन टॉप ना एक ही, मतलब जो इनकी स्टिचिंग है ना वो थोड़ा सा एक ही लुक का है, एक ही डिज़ाइन का है। और ये है मेरा सेकंड टॉप। देखिए ये भी वन थर्ड स्लीव है, स्टैंड कॉलर है राउंड नेक के साथ, और इसमें भी नीचे में देखिए फ्रिल दिया हुआ है। और साथ ही साथ मैं यहाँ पे वीडियो भी लगाती जाऊंगी जिससे आपको पता चले कि जीन्स के साथ वियर करने पे इसका लुक कैसा आ रहा है। तो ये अगर वैसे देखें ना तो ये ज़्यादा मतलब वैसा छोटा साइज़ नहीं है कि आ, हमारा टी शर्ट जैसे छोटा रहे, थोड़े से लंबे टॉप है। और मुझे अभी मतलब अभी ऐसा ही चल रहा है तो मैंने ऐसा ही लिया है। और इसमें भी फ्रिल है। और देखिए कलर मतलब कितना आ, हल्का कलर जैसे गर्मियों में अच्छा लगता है ना तो वैसे ही है, हल्के हल्के रंग का फ्लोरल प्रिंट है जो कि summers के हिसाब से बहुत ही अच्छा होता है। summers में ऐसे फ्लोरल प्रिंट वगैरह ही बहुत अच्छे लगते हैं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉप की तरफ। और हाँ, इसका जो फैब्रिक है ना वो भी, इसका फैब्रिक एक्चुअली में रेयॉन और कॉटन मिक्स में है। ये भी मोटा फैब्रिक है, ये भी ऐसा नहीं ट्रांसपेरेंट सा नहीं है, मोटा फैब्रिक है। तो मुझे ऐसा ही फैब्रिक अच्छा लगता है जो कि एकदम ट्रांसपेरेंट सा भी ना हो और पहनने में भी लाइट वेट हो, हल्का हल्का सा लगे। तो अब बढ़ते हैं थर्ड टॉप की तरफ। और थर्ड टॉप है मेरा ये। देखिए ये मुझे बहुत, ये वाला जो प्रिंट होता है ना, बांधनी बांधनी प्रिंट जिसको कहते हैं, ये मुझे ना बहुत पसंद आता है। और ये भी देखिए इसका जो बेस है वो है वाइट, और वाइट में जो पीकॉक कलर नहीं होता है, ब्लू और स्काई, वैसे कलर से इस पे बांधनी प्रिंट या पेंट बोल दे वो है। तो ये कलर भी मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। और इसकी स्लीव भी थोड़ा सा पफी टाइप से है, यहाँ पे नीचे में पफ सा बना हुआ है, वन थर्ड ही स्लीव है, तो ये भी बहुत अच्छा लग रहा था। राउंड नेक का था और इसका भी लेंथ है जो आपका घुटने से थोड़ा सा ऊपर हिप्स लेंथ का है, एक्चुअली में हिप लेंथ ही बोलेंगे इसको। और इसमें भी नीचे में फ्रिल बनी हुई है। और ये सब मैंने ना अपने साइज़ से एक साइज़ ज़्यादा लिया है, क्योंकि गर्मियों का जो मेरा कलेक्शन होता है, जो भी मैं कुर्ती लेती हूँ, टॉप लेती हूँ, टी शर्ट लेती हूँ, वो अपने साइज़ से एक साइज़ ज़्यादा लेती हूँ, क्योंकि मुझे गर्मियों में थोड़ा ढीले ढीले कपड़े ज़्यादा कंफर्टेबल लगते हैं, फिटिंग वाले मुझे अच्छे नहीं लगते हैं। अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट टॉप की तरफ। इसका डिज़ाइन थोड़ा सा अलग है और ये भी मैंने एक ब्लॉग में इसको वियर किया हुआ है। तो ये देखिए ये है इसका नेक डिज़ाइन जो कि काफ़ी अच्छा है।
और हाथ बाजू में भी इसके, इसकी बाजू भी है, इसकी बाजू ऑलमोस्ट फुल स्लीव है, वन थर्ड इसको नहीं बोलेंगे, ये फुल स्लीव है। और इसमें बाजू में इलास्टिक लगा हुआ है जिससे ये भी पफ लुक देगा और नीचे में भी इसके इलास्टिक लगा हुआ है। तो ये भी आपके जैसे नीचे में इलास्टिक लगा हुआ है ना, तो जीन्स की बेल्ट के पास जाके ये मतलब सेट हो जाएगा। और ये भी आपको मतलब टमी हाइड करने में, अगर आपका टमी थोड़ा निकला हुआ है तो हाइड करने में थोड़ा हेल्प करेगा, या आप मोटे हैं तो थोड़ा सा हेल्दी मतलब जो है तो उसको हाइड करेगा, अच्छा लगेगा। और ये पफी पफी सा लुक दे रहा है, जैसे पहनने में ना पूरा फूला फूला सा अच्छा लुक दे रहा है। तो ये थोड़ा सा यूनिक डिज़ाइन का है, ये अलग है। और सारे टॉप कैसे लग रहे हैं पहनने में ना, मैं साइड में वीडियो लगा दूंगी तो वो आपको समझ में आ जाएगा कि एक्चुअली में इसका लुक कैसा है। और फिर लास्ट, लास्ट नहीं बोलेंगे, सेकंड लास्ट है जो कि summer कलेक्शन का, ये है नॉर्मल सा टी शर्ट जो कि शॉर्ट स्लीव के साथ है और ये भी बहुत ही अच्छा है, बहुत ही सॉफ्ट है, बहुत ही कंफर्टेबल है। तो टी शर्ट तो वैसे देखा जाए तो सबसे बेस्ट होता है। और इसके बाद मैंने एक फ़्रॉक लिया था जो कि मैंने लिया था एक्चुअली में फरवरी में, फ़ेब में, बट और हाँ, इसको पहन के मैं अपने खाटू श्याम वाले ब्लॉग में भी गई थी। बट ये है एक्चुअली में मैंने जब उस समय लिया था ना, मैंने क्या लिया था, मेरी मम्मी आई थी तो मम्मी ने मेरे लिए ऑनलाइन ऑर्डर किया था मिंत्रा से। एक्चुअली में ये मिंत्रा फाइंड है तो है ये summer कलेक्शन, मतलब फ़्रॉक तो summers में ही पहनते हैं, बट उस समय मैंने इसको बॉटम के साथ, लेगिंग्स के साथ पहना था। बट ये है वन पीस ही है, इसको ऐसा नहीं कि लेगिंग्स के साथ भी पहन सकते हैं, बट ये वन पीस पहनने में ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो ये पहनने के बाद कैसा लुक दे रहा है इसकी वीडियो भी मैं लगा दूंगी। ऐसे तो इसको दिखाऊंगी ना तो पूरा सॉलिड कलर है ना, तो क्या डिज़ाइन है, क्या फिटिंग है इसमें, ऐसा कुछ समझ में नहीं आने वाला। हाँ, नीचे फ्रिल बना हुआ है, ऐसे फ्रिल फ्रिल करके ही ये पूरा फ्रॉक बना हुआ है। तो ये भी अभी बहुत ज़्यादा ट्रेंडी है और इसका कपड़ा भी बहुत अच्छा है। मतलब अगर मिंत्रा का कोई रेटिंग पूछे ना कपड़ों का, तो मिंत्रा से ही मैं कपड़े ऑर्डर करती हूँ अगर कभी ऑनलाइन की। बाकी अमेज़ोन फ्लिपकार्ट से मैंने कभी नहीं किया, कुछ लोगों ने किया है बट रिव्यू मुझे समझ में नहीं आता है उसका। तो मैं हमेशा मिंत्रा से ऑर्डर करती हूँ। और मिंत्रा का के जो कपड़े होते हैं ना, अगर आप 500 के ऊपर वाले ले रहे हो ना, तो उसका जो क्वालिटी होता है वो बहुत अच्छा होता है। तो ये था मेरे summer का कलेक्शन। कौन सा कलेक्शन आप लोगों को ज़्यादा पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और मिंत्रा वाली ड्रेस अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में अगर आप लोग चाहेंगे तो मैं लिंक ज़रूर शेयर कर दूँगी।